क्या आपको अपने घुटनों से हर वक्त कट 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 की अवाजे आती रहती हैं और अगर आपको कभी सीडियां चढ़ना पड़ जाए तो बस आपकी जान निकल जाती है क्योंकि आपके घुटने जो हैं वो जवाब दे जाते हैं बेंतहा दर्द उनके अंदर होने लगता है लेकिन अच्छी खबर ये है कि जादतर केसेज में नी पेन को आप मैनेज कर सकते हैं या किसी हद तक इसको रिवर्स भी किया जा सकता है तो आज की इस वीडियो में मैं आपको दो ऐसी आईरवेदिक होम्रेमेडीज के बारे में बताने वाला हूँ जो आपके घुटनों के दर्द से पर्मनिंट रहत दिलाने की ताकत भी रखती हैं और आपके इस पेन को जड़ से ठीक भी कर सकती है तो चलिए भीना किसी देरी केस इंट्रस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इन दोनों ही होम्रेमेडीज के बारे में पूरी डीटेल से सबसे पहले तोड़ा समझने की कोशिश करते हैं कि नी पेन क्या है और यह आपके अंदर होता क्यों है विसे तू सभी जॉइंट कम्प्लेक्स होते हैं लेकिन नी जॉइंट कुछ जात ही कॉंप्लेक्स होता है इसमें बोन्स होती हैं और बहुत सारे मसल के स्ट्रक्चर involved होते हैं और इसी वज़ासे इनमें अगर किसी भी एक चीज में कोई प्रॉब्लम आ जाए, तो आपके नी में दर्द होना शुरू हो जाता है। कई बार arthritis की वज़ा से, कई बार injuries की वज़ा से, या कभी-कभी आपके knee में space कम हो जाने की वज़ा से, joint space कम होने से, या फिर वहाँ पर घुटने में grease के कम हो जाने से भी इसके structure में बदलावा आ जाता है और आपको इससे permanent लंबे समय तक दर्द रहना शुरू हो सकता है। वैसे जब भी किसी इनसान को knee pain होता है, तो सबसे पहली चीज जो हम लेना शुरू करते हैं, वो है painkillers. लेकिन क्या ये painkillers आपके दर्द की असली वज़ा को ठीक कर सकती हैं? Well, 90% cases में नहीं. ये painkillers आपको वक्ती तोर पे अराम तो पहुशा देती हैं, लेकिन इनको इसको बहुत सारे दिनों तक लेने से 4-5 दिन से जादा या हफते 10 दिन से जादा लेने से आपके अंदर नुकसान भी हो सकता है, आपके liver को और आपके kidneys को ये damage भी कर सकती हैं. इसलिए अपने घुटनों की दर्द की जड़ को ठीक करने के लिए आपको हमेशा natural remedies को अपना चाहिए. वैसे तो बहुत सारी आयरवेदिक और युनानी दवाये हैं जो कि घुटनों के दर्द के लिए दी जाती हैं, लेकिन आज मैं आपको सिर्फ दो बहुत ही आसान सी चीज़ों के बारे में बताने वाला हूँ, जो कि आयरवेदिक परस्पेक्टिव से तो घुटन पेस्ट के बारे में, दोस्तों ये एक ऐसी होम रिमेडी है, जो कि आपको बाहरी तोर पे इस्तमाल करनी है, वैसे आप थोड़ा से कन्फ्यूज हो रही होंगे, क्योंकि अकसर मैं आपको जिंजर और टर्मरिक, यानि अदरक और हल्दी जो है, ये खाने के लिए बताया कर करती है, और बिना किसी नुकसान के आपको फायदा देती है, इस रिमेडी को बनाने के लिए आपको क्या करना है, आपको दो टेबल स्पून बारीक पिसा हुआ अधरक लेना है, और एक टेबल स्पून आपको लेनी है, पिसी हुई हल्दी, ये जो पिसी हुई हल्दी आप को ready-made market से नहीं लेनी है बलकि आपको साबत हल्दी बजार से लेके घर पे ही उसका powder बारीक बनाना है और उसी को इसमें इस्तेमाल करना है तभी आपको सही माईनों में इसके जो benefits हैं वो देखने को मिलेंगे क्योंकि market में जो powder मिलता है हल्दी का वो अक्सर मिलावटी होता है तो इस नुसके को बनाने के लिए आपको इन दोनों चीज़ों को आपस में मिला लेना है और फिर इसमें आपको थोड़ा सा पानी डालके इसका एक पेस्ट जैसा थिक सा बना लेना है और इस पेस्ट को आपको रोजाना अपने दोनों घुटनों के ऊपर लेब करना है और और फिर आप देखिए कितनी जल्दी जल्दी आपके जो घुटने हैं उन गंदा से सूजन और दर्द काम होने लगता है विजिबल रिदर्ट के लिए मैं recommend करूंगा कि आप इसको रोजाना इस्तेमाल करें और करीब दो हफते तक minimum हम इस्तेमाल करें क्योंकि जैसा आप जानते हैं कि दोनों चीज़ें दोस्तों यह कोई दर्द निवारक दवाई नहीं है यह नाच्रल रेमेडी जो की टाइम लेती हैं अपना असर दिखाने में तो मान के चलिए करीब दो हफते आप इसको इस्तेमाल करेंगे तब ही जाके आपको जो इससे दर्द का जो इफेक्ट है कम होने वाला वो देखने को मिलेगा हमारी दूसरी रेमेडी है औरल यूज के लिए इसमें आपको तुलसी की चाय बना कर पीनी है दोस्तों तुलसी का पौधा एक जबरदस्त हर्ब है जो की nutritionally बहुत ही high profile होता है और बहुत सारे health benefits भी इससे आपको मिलता है खास करके अगर हम knee pain के लिए इसके benefits की बात करें तो इसमें anti-inflammatory और anti-oxidant properties होती है जो की knee pain में आपको काफी जादा आराम देती है दर्द और सूजन को कम करती है और joints में damage को भी रोकती है तुलसी tea को बनाने के लिए आपको 10 से 12 तुलसी की ताजी पत्या तोड़नी है और इन्हें एक कप पानी में डालके आपको अच्छे तरीके से boil करना है जब यह पत्या अपना रंग छोड़ दें तो इसे च्छान ल आपको diabetes है तो आपको पता ही होगा कि आपको शहद इसमें नहीं डालना है बिना शहद के ही आपको इसको पीना है इस चाय को अगर आप रोजाना सुभेश शाम पिएंगे और सिर्फ दो हफते के लिए तो इससे आप देखेंगे कि आपके नी पेन में इससे काफी जादा क कमी आने लगेगी आपको चलने फिटने में जो दर्द होता था वो भी कम होने लगेगा आप धीरे-धीरे सीडियां भी चड़ पाएंगे और आपके जोडों के अंदर सूजन और जो हीट पे जो निकलती है लाली सी रहती है हर टाइम ऐसा लगता है यसे जोडों में से जादू नहीं है जिससे पलक जबकते ही आपको आराम मिल जाएगा दर्द छूमंतर हो जाएगा इन नुस्खों से असली रिजल्ट लेने के लिए इनने कम से कम दो हफते रेगुलर्ली जरूर यूज करें इसके साथ हड़ियों और जोडों को मजबूत बनाने के लिए आप देशी घी का इस्तेमाल करें रोजाना कम से कम आदा घंटे धीरे धीरे वॉक जरूर करें या अपनी डॉक्टर के हिसाब से जो भी उन्होंने एक्सरसाइज आपको सज़ज करी है वो भी करते रहें और हाँ सीडियां बिल्कुल भी ना चड़ें जितना कम से कम हो सके उतना कम से कम चड़ें इसके साथ इंडियन टॉयलेट की जंगा कोशिश करिए वेस्टरन टॉयलेट को इस्तेमाल करने की दोस्तों ये छोड़ी छोड़ी चीजें आपके घुटनों के दर्द में अराम दिलाने के लिए बहुत तो बड़ा रोल प्ले कर सकती है इसलिए इ प्रॉपर ट्रीटमेंट को भी लेते रहिएगा दोस्तों मझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी और इसके आपने कुछ ना कुछ नया जरूर सीखा होगा अगर वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक कर दीजे चैनल पर नए है तो चैनल को भी ट्राइ कर सकते हैं चलिए इसे के साथ मुझे इजादत दीजिए मैं आपसे फिर मिलूँगा एक नई वीडियो में तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए हसते रहिए मुस्कुराते रहिए रोज कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सके